एक लखनऊ के डांसर और रियल लाइफ से इंस्पायर्ड है मीतू पंजाबन का कैरेक्टर, एक मीतू पंजाबन है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि मुझे एक रियल किरदार प्ले करने का मौका मिला।
और धीरे धीरे ये ग्रो करेगा लोगों के ऊपर, लोग इसे इतनी आसानी से भुला भी नहीं पाएंगे क्योंकि एक बहुत ही बेहतरीन series है इंस्पेक्टर अविनाश।
मैं बहुत खुश हूँ, मीतू पंजाबन मैंने प्ले किया और लोगों को बहुत पसंद आ रहा है। मेरा पोस्टर सिर्फ मैंने रिलीज़ किया था जो काफ़ी वायरल हो गया, सब लोगों ने पोस्ट किया।
बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है फैमिली से, फ्रेंड से। काफ़ी शौक थे वो लोग मुझे इस रूप में देख के।
मैं बहुत खुश हूँ, बहुत ही अच्छा, मुझे बहुत ही ज़बरदस्त रिस्पॉन्स मिला है और
Firstly welcome to Fifafooz, काफ़ी अच्छे रिस्पांस मिल रहे हैं, क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और इंस्पेक्टर अविनाश एक बहुत अच्छा वेब series है और पब्लिक को काफ़ी पसंद आ रहा है। रियल स्टोरी पे बेस्ड है और बहुत अच्छे एक्टर्स हैं इसमें, काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी लाइन है, ग्रिपिंग है, फास्ट पेस्ड है, वेल डायरेक्टेड है। तो मिला जुला के एक फुल कंप्लीट थाली है जिसे खा के पब्लिक को मज़ा आएगा और धीरे धीरे ये ग्रो करेगा लोगों के ऊपर, लोग इसे इतनी आसानी से भुला भी नहीं पाएंगे क्योंकि एक बहुत ही बेहतरीन series है इंस्पेक्टर अविनाश।
लाइक बहुत अच्छा लग रहा है, thank you so much. अभी सिर्फ छः ही एपिसोड रिलीज़ हुए हैं, दो और आना बाकी हैं, फर्स्ट पार्ट का, फिर सेकंड पार्ट, फिर सेकंड सीजन। मैं बहुत खुश हूँ, मीतू पंजाबन मैंने प्ले किया और लोगों को बहुत पसंद आ रहा है। मेरा पोस्टर सिर्फ मैंने रिलीज़ किया था जो काफ़ी वायरल हो गया, सब लोगों ने पोस्ट किया, उसके बाद सब लोगों ने मैसेज किया कि बहुत अच्छा लगा। तो अच्छा लगता है जब लोग आपसे कनेक्ट हो पाते हैं और ये क्योंकि एक रियल किरदार है सबका, रियल लाइफ ट्रू स्टोरी से इंस्पायर्ड है इंस्पेक्टर अविनाश, तो लोग ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हैं और बहुत पसंद कर रहे हैं। एंड प्लीज़ इसे देखते रहिए और बाकी लोगों को भी दिखाइए।
आपके पर्सनल फैमिली एंड फ्रेंड्स से क्या कुछ आपको रिस्पांस मिले अभी तक?
बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है फैमिली से, फ्रेंड से। काफ़ी शौक थे वो लोग मुझे इस रूप में देख के, पर फाइनली उनका ये था कि यार ये कैसे किया तुमने, आ, समझ नहीं आ रहा है। और आ, मैं इसे एज ए कॉम्प्लीमेंट लूँगा because कुछ भी देख के लोग मुझे कॉम्प्लीमेंट तो देते हैं, पर इस बार उनका रिएक्शन कुछ बहुत ही अलग है। <laughs>
काफ़ी आप
मैं बहुत खुश हूँ, बहुत ही अच्छा, मुझे बहुत ही ज़बरदस्त रिस्पॉन्स मिला है और लोगों को मैं मीतू पंजाबन के किरदार में बहुत अच्छी लग रही हूँ, उन, उनको मेरा लुक बहुत अच्छा लग रहा है और एक लखनऊ की डांसर है, वो फ्लेवर है जो लोगों को अंदाज़, नखरे, वो सब मेरे बहुत अच्छे लगे और मुझे बहुत अच्छा लगा कि मैं ये प्ले कर पाई। कुछ अलग था, मैंने कभी नहीं किया। एक एक लखनऊ के डांसर और रियल लाइफ से इंस्पायर्ड है मीतू पंजाबन का कैरेक्टर, एक मीतू पंजाबन है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि मुझे एक रियल किरदार प्ले करने का मौका मिला और सबका अभी तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। अभी तो सिर्फ शुरुआत है, अभी आगे और बहुत सारे एपिसोड्स आने बाकी हैं।
तो आप एक लखनऊ डांसर का किरदार करें तो आपने लखनऊ में लैंग्वेज सीखी?
जी। जी, लखनवी लैंग्वेज नहीं हमने इसमें बोली है क्योंकि बट एक अंदाज़ है लखनऊ का जो मैंने अपने अंदर इसमें लाया और मैंने काफ़ी ऐसी चीज़ें देखी बट मैं ओरिजिनल रखना चाहती थी। मैं नहीं चाहती थी कि मैं ज़्यादा चीज़ें देखूँ क्योंकि अगर मैं ऑन बोर्ड आई हूँ, अगर आकांक्षा पुरी मीतू पंजाबन प्ले कर रही है तो आकांक्षा का फ्लेवर आना चाहिए। तो मैंने इसे काफ़ी रियल रखा है बट एक अंदाज़ जो लखनऊ का है, एक जो नखरे हैं, वो मीतू पंजाबन में है।
सर काफ़ी एक्शन सीन्स भी है तो कितनी डिफिकल्टीज हुई आपको एक्शन सीन शूट करने में?
नहीं, डिफ़िकल्टीज ज़्यादा नहीं हुई, पर हाँ एक्शन है, काफ़ी है, सीढ़ियों पे भागना, दौड़ना, कूदना, जंप करना, सब कुछ था और बहुत इंटरेस्टिंग एक्शन सीक्वेंसेस हैं, ज़ोरदार हैं, ग्रिपिंग है, तो कुछ खास दिक्कत तो नहीं हुई एक्शन करने में। हाँ, एक जगह हुई जहाँ पे सांभर में हम लोग शूट कर रहे थे और बहुत ज़्यादा धूल उड़ाई जा रही थी उस दिन, क्योंकि डस्ट के बीच में शूट होना था, मुझे डस्ट एलर्जी है। उस दिन सब बहुत लोगों की तबीयत ख़राब हो गई थी, सीमेंट का डस्ट था जो बराबर नाक में जा रहा था और उसी दिन काफ़ी तकलीफ़ हुई थी शूट करने में। बाकी तो एक्शन काफ़ी स्मूथ निकला।
तो साड़ी में एक्शन कैसा निकला? आई थिंक वो वो पूछना चाह रहे हैं आपसे कितना डिफिकल्ट था साड़ी में एक्शन करना?
हाँ, साड़ी में साड़ी में एक्शन करना थोड़ा डिफिकल्ट तो था बिकॉज पैर एक <laughs> मोमेंट के बाद आप ज़्यादा स्प्रेड नहीं कर सकते, फिर भी मैनेज किया, किसी तरह से मैनेज करना पड़ा। और सबसे बड़ी बात है कि end result is very good, वो निकल के आ रहा है बहुत बेहतरीन, ऐसा लग रहा है कहीं कोई प्रॉब्लम थी नहीं।
सो रणदीप हुड्डा है, शालीन भनोट है, उनके साथ कैसा एक्सपीरियंस रहा?
बहुत अच्छा, सब बहुत अच्छे एक्टर्स हैं, बहुत मेहनती हैं। रणदीप तो मेरा बहुत पुराना दोस्त है, पर पहली बार काम करने का मौका मिला। बिल्कुल भी इनसिक्योर्ड नहीं है, ग्राउंडेड है, सिंपल है, ऑनेस्ट है। और हम लोग सारे लोग जब काम कर रहे थे तो एक दूसरे को काफ़ी अप्रिशिएट भी कर रहे थे, नॉट लाइक राइवल्स की अरे ये इसका अच्छा हो रहा है, जो भी कुछ भी अच्छा कर रहा था तो एक दूसरे को जाके कॉम्प्लीमेंट देना फ्रॉम डे वन कि यार ये तुम्हारा शॉट बहुत अच्छा लग रहा है।
I think ये सबसे अच्छी बात थी इंस्पेक्टर अविनाश के सेट की कि सब लोग एक दूसरे के साथ एक फैमिली की तरह थे, सब एक लोग को एनकरेज कर रहे थे, सपोर्ट कर रहे थे, तो मज़ा आता है, कंफर्टेबल हो जाता है शूट करना।
तो उससे हाँ, इससे हाँ, एक एनकरेज कर रहे थे तो मज़ा आता है इससे, हाँ चीज़ें और अच्छी बन के निकलती हैं।
सो एनी फन मोमेंट आप शूटिंग के दौरान का शेयर करना चाहें?
बहुत सारे फन मोमेंट्स थे, मैंने तो बताए एक दो तीन तो, और एक आध ये बता देंगी।
<laughs> आई थिंक मेरे तो बहुत सारे थे और काफ़ी रणदीप के साथ ही मेरे सारे सीन्स शूट हुए और सारे हमारे काफ़ी रोमांटिक, थोड़े से फ्लर्ट करने वाले ऐसे सीन्स थे। मेरा कैरेक्टर ही कुछ ऐसा है तो बहुत मज़ा आ रहा था। हम लोग के ऐसे कुछ सीन थे जहां हम लोग पी रहे हैं, पर वहाँ हम ब्लैक टी पी रहे थे, तो ब्लैक टी पीते पीते इतनी ब्लैक टी पी ली कि ब्लैक टी का ही एक अलग किक हो गया था हम लोग को। और अब रणदीप जी हैं और इंस्पेक्टर अविनाश के अवतार में हैं, तो फिर फन तो होना ही है, मस्ती तो होनी है, क्योंकि उनका अंदाज़ ही कुछ ऐसा है।
सो अभी reality शोज़ का काफ़ी ट्रेंड चल रहा है तो हम आपको किसी reality शो में देख सकते हैं।
मुझे तो <laughs>
I am so happy कि ये क्वेश्चन इस बार मेरे अलावा किसी से पूछा गया है।
मुझे कोई reality शो में आप देख नहीं पाएंगी। <laughs> क्योंकि मुझे वो देख के ही घुटन हो जाती है कि मैं कैसे कर पाऊंगा ये, मतलब that's not my cup of tea.
आकांक्षा, आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं, मैं Akansha Puri तो reality, ये क्वेश्चन तो आना ही है। एक reality शो जीता मैंने और, अ, मुझे लगता है उसके बाद मुझे एक हिंट तो मिल गई कि हाँ reality ब्रैकेट में मैं बहुत अच्छे से फिट होती हूँ। एंड, uh, जब मौका लगेगा, अभी काम काफ़ी कर रही हूँ, बहुत सारे कंटिन्यू शूट्स चल रहे हैं। Reality के लिए आपको कम्प्लीटली फ्री होना होता है बहुत सारे महीने तक, बट, uh, अगर टाइमिंग मैच हो गया तो इस बार ही शायद देखें आप मुझे।
सो, अगर आपको मौका मिलता है Bigg Boss लॉकअप या खतरों में, तो आप क्या करना पसंद करेंगे?
जी जी, Bigg Boss में मैं एज अ चैलेंजर जा चुकी हूँ, वीकेंड के वार पे भी जा चुकी हूँ, हमेशा Bigg Boss से जुड़ी हुई रहती हूँ। बट, uh, काम अच्छा मिलना चाहिए, जो अच्छा शो हो, और मुझे लगता है मैं कोई भी कर सकती हूँ, तो आई एम कॉन्फिडेंट।
लास्टली फैंस को क्या कुछ कहना चाहेंगे?
फैंस को थैंक यू बोलना चाहेंगे, इतनी अच्छी रेटिंग चल रही है शो की, अभी छः ही एपिसोड, अ, रिलीज़ हुए हैं और अभी से इतना प्यार आप लोगों का जो मिल रहा है, प्लीज़ इतना हमने बहुत प्यार से शूट किया है, बहुत प्यार से लिखी गई स्टोरी है, रियल स्टोरी है, तो इतना प्यार देते रहिए। Please, uh, watch Inspector Avinash on, uh, Jio Cinemas.
Please watch Inspector Avinash on Jio Cinema. It's an extraordinary show और बहुत मज़ा आएगा आप लोग को देख के, आप इस शो को भूल नहीं पाएंगे।
Thank you.
Thank you, thank you.